नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वोल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल्तियागी और आप देख रहे हैं चक्र व्यू तीन अक्टूबर यूपी का लखीमपुर खिरी का तिकुन्या इलाका कल का ये दिन यूपी के लिए बहुत एहम हो गया है और वो इसी लिए आज पूरे देश का केंडर भी लखीमपुर बन गया है दरसल कल डिप्टी सीम केशब प्रसाथ मौरे की कारकरम से पहले बवाल वहाँ पर खूब मचा और अब तक इस पूरे बवाल में नौर लोगों की मौत की खबर है इनमें से चार की मौत कतित तौर पक किसानों के उपर गाड़ी चरहाने से हुई बाकी चार की जान उसके बाद हुई हिंसा में हुई और इसे लेकर सवालों के घेरे में है लखीमपूर खिरी के सांसद और केंद्रिव ग्रहर राज्यमंत्री अजे मिश्ट टेनी के बेटे आशीश उफ मौनू मिश्टा किसानों ने आशीश मिश्टा के उपर किसानों पक गाड़ी चुरहाने का रोप लगाया है हाला कि अजे मिश्टा का दावा है कि घटना इस्तल पर ना तो वो और ना ही उनका बेटा मौझूद था और इस बीच किसानों की तरफ से आशीश मिश्टा के खिलाफ अपयार भी दर्ज करा दी गई है बले ही केंद्रे ग्रहे राज्यमंत्री अजे मिश्टा टेनी के बेटे के खिलाफ एफवायार दर्ज हो गई हो लेकिन वो सब भी आरोपों को खारिच कर रहे हैं अजे मिश्टा इस बात से भी इनकार कर रहे हैं कि जो गाड़ी किसानों के उपर चड़ाई गई उसे उनका बेटा दही चला रहा था साथ ही आपको बता दे उन्होंने कहा कि कुछ समाज विरोधी तत्वों पर ऐसा करनी का आरोप उनकी तरफ से लगाया गया है हाला कि जो कुछ कल लखीमपूर खिरी में हुआ उसके बाद आज और ज़्यादा बवाल लखनों में देखने के लिए मिला दरसल लखनों से तमाम विपक्षी पार्टियों के निता आज लखीमपूर खिरी जाना चाह रहे थे और ऐसे में पीरित किसान और मुर्तक किसानों के परिवार से मुलाकात करने जा रहे थे लेकिन इन सब के बावजूद उन्हें वहाँ पर रोका गया वहाँ पर किसी को जाने के इजाज़त नहीं दी गई अखिलेश यादव को भी उनके घर के बाहर ही रोक दिया गया तो उसके बाद वो सड़क पर धरने पर बैट गए उसके बाद आपको बता दे के श्रिपाल सिंग यादव के घर के बाहर भी कापी सुरक्षा बढ़ा दी गई थी और इन सब के बावजूद कल रात को ही प्रियंका गांधी को हिरासत में ले लिया गया था साथ आपको ये भी बता दे के आम अदमी पार्टी से के संजे सिंग को भी हिरासत में लिया जा चुका है पंजाब की बात करें तो वहां भी नवजोज सिंग सिद्दू को खिरासत में लिया गया क्योंकि वो विरोध प्रदर्शन कर रहे थे हाला की हालत और ज़्यादा न बिगड़े हालात और ज़्यादा खराब न हो इसको देखते हुए सुरक्षा के लिया हाथ से ये कदम उठाए जा रहे हैं वही देखिए मुख्यमंद्री योगी आदेतिनात नेवी मृतकों के परिवार के लिए मुआफ़े का इलान कर दिया उन्होंने कहा है कि 45-45 लाग का परिजनों को मुआफ़े दिया जाएगा परिवार को मुआफ़े दिया जाएगा साथ ही जो इस पूरी घटना में घायल हैं उन सभी को 10-10 लाग का मुआफ़े दिया जाएगा लेकिन इन सब के बीच एक सवाल ये उठता है कि आखिर यूपी में ये हिंसा हो क्यों रही है और लखीम पूर्खिरी में जो कुछ हो रहा है उसका जिम्मेदार कौन है क्योंकि किसान अजे मिश्रा पर आरोप लगा था इसी लिए उस तरह के उन पर हमला किया गया था तो दोनों ही बाते इस समय समझ आ रही है और ऐसे में लेकिन अब इसका जिम्मेदार कौन है ये सबसे बड़ा सवाल है और आज इसी पर हम चर्चा करेंगे तमाम महमान हमाई सा जुड़ चुके हैं बीजेपी प्रवक् पाफ विनो जटोली जी भी हमाई से जुड़ चुके हैं आप चारों का बहुत-बहुत स्वागत है न्यूस वर्ल इंडिया पर अश्वानी जी शुडवात में आपके क्या हो रहा है ये कभी आपकी पुलिस सवालों के घेरे में आ जाती है कभी आपके मंत्रियों पर इस आज ये लखींपूर की जो दुखत घटना कल हुई थी उस दुखत घटना को 24 घंटा के अंदर ही उस्तर परदेश साचंग ने उस्तर परदेश सरकार में समझोते के रूप में खुल जा लिया ये जो राजनिसिक गिद्ध पूरे परदेश भर से और दूसरे परदेशों परदा रहते उनको दियासत का घी नहीं डालने दिया गया जिसानों के नाम का जो आग वहां पर जो है जल से जल रहा था ये लोग निकल चुके से घी डालने लेकिन आज शासन और सरकार ने तौरीत गती से बहतर काम करते हुए एक किसान नेता जो उनके अगुआ जो किसा जो विरोधी दलों के लोग हैं इन लोगों को फायर विग्रेट का काम करना चाहिए ना कि राजनितिक रोटिया सेखना चाहिए ये कहीं दूर दूर तक किसी किसान के हितासी नहीं है ये लोग सिर्फ ओट के भूके हैं और आज उससे भी ज्यादा बड़ा कुकृत्य सिती होगी इसलिए यहां की जंता जानती है कि क्या सच है क्या जूत है कल की जो दुरुभाग्यपुन घटना घटी है उस पर प्रसासन की तुरित कारेवाई बहुत से वीडियो आए दोनों पक्षों के लोग मरें जो की दुखद है कोई किसी का भी मरना उचित नहीं है को है रहते उन्होंने इस चीजों पर लगाम लगा दिया और यह जितने विरोधी दल से इनको सबको एक्सपोज कर दिया कि यह जो है सिर्फ और सिर्फ ओर्ट की राजनित करते हैं ठीक है अश्वानी जी ये बात ठीक है आप जो कह रहे हैं कि एक्सपोज कर दिया विरोधी जाज होगा तो ये कही पर ये वीडियो नहीं आया देखिए हम लोग यहाँ बैट कर और चीजों को देखकर कोई किसी नतीजे पर नहीं पहुंचेंगे जाज का भी सह है जाज के लिए सारे जो है सरकार की एजिंसिया लगी हुई है जाज का भी सह है और जाज हम लोग करने दें जाज एजंसिया अनिस्पक्ष काम करेंगी और जो होगा रिजल्क सामने आएगा जी चलिए ठीक एश्वने जी आपके पास लोटूंगी कॉंग्रिस प्रवक्ता हमबात वाहिद जी आपके पास आना चाहूंगी मैं देखिए कल से ही हम राज से तस्वीरे देख रहे हैं प्रियंकर गांधी महां जाने की कोशिश कर रही थी और ऐसे में उन्हें हिरासत में ले लिया गया आपको नहीं लगता कैसे समय पे भी राजनीती नहीं करनी चाहिए जहां एक तरफ देखिए कुछ लोगों की जान चली गई जिसमें बीजेपी कारेकरता भी शामिल है किसान भी शामिल है पत्रकार भी शामिल है और आपकी पार्टी इस तरह की राजनीती करती है चलिए ठीक है हमाद जी से हमारा संपक नहीं उपारा है मैं पूर्व राज्यमंत्री जो सपा से हैं मोहमद अबास जी आपके पास आना चाहूंगी आप से भी मैं यही सवाल करना चाहूंगी जिस तरह की तस्वीरे आज सुबह से हम लखनव से देख रहे हैं कि वहाँ पर अखिलेश यादव लखिमपूर जाने की कोशिश लगातार कर रहे थे और उन सब के बीच जो है वो धरने पसरक पर बैट गए हिंसा की तस्वीरे भी मा सामने आई कि थाने में लखनव में पुलिस की गारी को आखके हवाले कर दिया गया आपको लगता है कि क्या ये राजनीती करने का समय है कैसी बात कर रही है आप उस्तर प्रदेश में जो तोको राज चला है अजयर मिश्रा उर्फ टेनी ने वही ठोको राज को इस्थाफित किया जो अजयर विश्थ आधित्यनादी ने जिसको चड़ाया है जी परसो दो दिन पहले पुलिस ने बानार गोरकपुर में ब्याप पारी पर्दी गुपता को ठोका कल अजयर मिश्रा उर्फ टेनी केंद्रिय राच्यमंतितनी के पेटे ने किसानों को ठोक डाले जी मामुरी बात नहीं है किसानों का नर्संगार भारती जंता पाइट ने को ताभूप में आगरी किसाचित होगा जी गाज निदियत क्या मस राच्टे अग्रश यदोंदे झी लिगित परिवारों में पीड़ परिवारों को स्वान देने जा रहते मिलनें ऐसा नहीं हो सकता था कि वह दो से तीन दिन बाद जाते क्युक्त अभी हालात खराब हैं लखिंपूर में भी और पूरदेश में जिक्कत पर अब हमारे जाने ने को जिक्कत ने है हम किसान अरिवार किरो कि अब लोगो कि अब कि चलिए ठीक है अब बाज जी से टेक्निकल प्रॉब्लम की वज़ा से हमारी बात्चीत नहीं हो पा रही है इस बीच हमारे साथ किसान बीकेउ नेता विनोज जटोली जी भी मौजूद है विनोज जी क्या आप में उजे सुन पा रहे हैं जी जी विनोज जी जिस तरह की तस्वीरे कल से सामने आ रही है लखीमपूर से और आज भी पूरे देश में आक्रोश देखने के लिए मिल रहा है कारिंगों ने पनाई है ना दस महीन ने से किसान बोडरों के भी बैठा है शांति पून तरीके से बैठा है और ये लोग कभी पानी की बोच्छार चलाते हैं कभी लाटी देंगले चलाते हैं करनाल में भी हुआ और एक मंत्री के पेटे ने गाड़ी चड़ा दी हूँ तो नरसंगार तो किया है इससे जादे दुखत इससे जादे बुरा किसांगा क्या हो सकता है ये को बिल्कु शांति पून तरीका है ये कैसा तरीका है जहां पर अभी देखे कुछ दिन पहले पूरे भारत बंद का इलान किया गया था उस दौरान भी इस तरह की तस्वीर आई थी कि जबरन बसो को रुकवाय जारता लाठी जंडो का साहरा लिया जा रहा था कल की भी एक वीडियो वारल हुई है कि कुछ लोग वाप अलाठी जंडो से एक शक्त को पीटते नज़र आ रहे हैं ये कैसा शांति पून तरीका है देखें कुछ लोग ऐसा माजित को सकते हैं वह अब हम भी आरोप लगा दें बाजबापकर के भात पार की लोग हो सकते हैं बही ये तो आरोप लग सकता है लेकिन दस महीने से सांति पून है और भारत बंद भी वो सांति पून तरीके से हुआ है तो इसमें कोई यसी इस सब्सक्राइब खरोद हुआ है जब जो भी प्लेकर बूस है जी सब्सक्राइब हुआ बयान सामने आ रहे थे पहले वो कह रहे थे कि जब तक हमारी मांगे नहीं पूरी होंगी जब तक कारवाई नहीं होगी सरकार मुआफजे का अलान नहीं करेगी तो अंतिम संसकार नहीं किया जाएगा अब सरकार ने मुआफजे का अलान भी कर दिया अब भी वो इस बात पड गिरफ्तारी नहीं होगी तब तक अंतिम संस्कार नहीं होने देंगे तो मैडम देखिए गिरफ्तारी तो होनी चाहिए और वो जाच होगी तब होगी गिरफ्तारी अभी तो ये सिद्धे नहीं हो पाया कि गलती आकर थी किसकी क्योंकि देखिए दोनों तरफ से आरोप लग पर आरोप लग रहे हैं तो नहीं ठीक है विनोजी फिर तो गिरफतारी उनकी भी होनी चाहिए जो वीडियो अभी चल रहा है जो एक शक्स को पीटते हुए लाठी डंडो से नज़रा रहे है उनकी भी गिरफतारी होनी चाहिए सबसे पहले तो आप यह देखिए कि पहले गाड़ी किसने चड़ाई गाड़ी उपर चड़ाई है उसको आप जांच के नाम को उसे चोड़ रहे हो एफाई आर हो गही है उसको गिरफतार करिए जाटकर वाली दिये अगर किसान दोशी पाएगा तो किसान पर मुकदमा लिखे लेकिन जो पह ऑब पंचने में किसान की उनकी मुझां हृटीं हरो इसा तोड़ी है किसी की साथ घूझायर गालोस का मुसक्मा कोड़ी है आतमी मरेहें अचोग मरे सभी आफ दिटे livestock हरिये जी चलिए ठीक है आपके पास लोटूंगी कॉंग्रेस प्रभक्ता हमाद वाहिद जी पे हमाय सजुर गए है अब माद जी आपसे सवाल कर रही थी मैं कि कल से प्रियंका कांधी जो है वहाँ पर पहुंचने की कोशिश कर रही है क्यों इस मुद्धे को राज्णीती से जोड़ा जा रहा है क्यों इसे आगे वाले आने वाले चुनावों में इस्तमाल करने की कोशिश की जा रही है जी जी आपके समान कर जो अधिकारी कोश्ट पे बैठे लेता विदायक मंत्री लगाता आदिक नहीं ने से किसानों को अब शक्त बोल लें आज आप ही के मंत्री के बेटे ने रौध दिया किसानों को आज मैं निशब्द हूँ इस परिटे की राजनीती को राजनीती के लिए राजनीती के लिए राजनीती नहीं करने आई है कॉंग्रेस पार्टी जो राजनीती करती है वो अंबानी और अडानी के लिए नहीं कॉंग्रेस पार्टी गाउंगरी मजरूर की राजनीती कर रही है वो किसानों के लिए राजनीती कर रही है हम अडानी और अंबानी के दलान नहीं है हम इनकी सब्सक्राइब और इसका प्रजाम आप देख रहे हैं और आगे इसी तरीके से अगत्वरकार ने अपने पासले को आपसरी लिया ते इससे खतरना कंजाम होगा कौंग्रेस पर्रस्ती का एक एक कारे करता ना को कारी करता उन विडायक को जो भाधवा के विडायते जिनों ने कहा जाकि जोनी मार और चयहए उसेंप को घ्र्जाम आपका नंबर रथा हुद है ऐसेंपने आप ने बौला गी डालने का काम कर रहे हैं आप अम्मानी और अडानी के लिए गी डालने का काम कर रहे हैं अगर इसको राजनीती कह रहे हैं तो हम राजनीती करेंगे किसानों के इंसाग के लिए किसानों की लाग के लिए किसनी बार दौर आएंगे ठीक है हमाद जी आप कह रहे हैं कि राजनीती नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर प्रियंक का गांदी ने कोई और दिन को नहीं चुना उसी दौरान उन्हें वहाँ पर पहुंचना था गत्र कब हुई गत्र कल हो रही है किसान परिशान कब है किसान मारा कब गया है किसान रोजना कब गया है हम एक महिना बाद बाच चाहें आपको पापती कि स्वाद कि है पिर इंका गाते जी जा नहीं सकती आज पूरे परदेश में जोहार रचिक्ता का माहूल है, पूरे परदेश में पुलिस बल्गों जिस तरीके से परिशानी होगा सामना करना पड़ा, उसके लिए सरकार जोशी है, सरकार ने ऐसी वेवस्ता बना रखी है, आज बताईए, दफबजी एरपोर्ट से लगातार हो अज बताईए, आपो क्या प्रवल्लम है? आप निमाल सिक्ता को बदलिए, वर्या ये जनता, ये किसाल जिसने भाजपा को सित्ता सिनातर पे बटाया है, ये बताईए, बताईए सिनातर बेदखल कदेगा, आज ये दिन देखरे के लिए किसालों में आपको उस्मी दियात इट्यास में मत जाइए कि आपके बात करिए आंकार में मत रही दोजार देखिए दोजार चौट निसे खीए ने खी जबए राजस्तान में बैद्यांगे घांगे राजस्तान में किसानों के साथ अगर हो और किसी ठाव प्रदेश में होगी पंजाब में हमारी सरकार है एक पता थीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है आपके पास लोटूंगी अश्वनी जी बोलिए मैं यह कह रहा हूँ कि हमारे कांग्रेस के भाई बड़े उसा में भातल दे रहे हैं अच्छा है अच्छा बोल लेते हैं मगर यह कहना चाहूंगा कि किसानों के इतने बड़े हिताती हैं सिर्फ दो दारण दूँगा आपको राजस्थान में जिसन सरकार आई थी आप ही के नेताब कुर्व ध्यक्ष वहां गए गिंती कर लो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस दस दिन में सारा करजा माप और आज वही की पुलिस आर्सी लेकर किसानों के पीछे दौड रही है और किसान भागे फिर रहे हैं कि हमको करजा चुकाना पड़ेगा यह ही तरसी हैं आप लोग दूसरा कहना चाहूंगा हमाज ची सुनिजे तो अपना ही बता रहे हैं आप तब दिल्ली में किसान बरा क्यों वह भी जवाब दूँगा आपका अबाज भाई उसका भी जवाब दूँगा अभी उसका भी जवाब दे रहा हूं अबाज भाई अब भाई देवाब देरा हूँ आई नहीं दिली में किसान अमदोलन दिली बाड़र पर चल रहा है कांजरेस के नेता हमारे जो है ट्रैक्टर पर बाटकर सदन में जाने का ड्रामा करते है पतु Works यह बारकर सारा भी पाच आधितनों के पार आने का काम करता है मगर सदन के अंदर में कोई एक बिल भी चर्चा नहीं हुई जो किसानों के हित की बात हो किसानों ने आपको अपना नुमाइंदा चुन कर भेजा है आप लोगों ने चर्चा जब की जब OBC आरक्षण का बिल पास होता है तो बाग कराते हैं और उस बिल का समर्थन करते हैं कि हमारा ओट बैंक न भी खर जाए और अब आज बाई आब जवाब ले लिजिए लखिमपूर में आप लोगों के पास एक भी कुछी अर्था सबूत नहीं है जो आप आरोप रखते हैं कि मंत्री के लड़के ने मारा है जबकि स्थेखो वीडियो सोटल मीडिया से लेकर नेसलन चैनलों सक चल रहे हैं कोछी वीडियो में पत्री का लड़का नहीं दिखाये क्या है और आप लोगोंने आरोप सब्सक्रार से सिर्भी करने का काम किया लेकिन आप लोगों ने जिसको डंडों से मारा है उसको आप किसान कहते हैं उसको आप किसान कहते हैं कि वाद शप्सक्रान है डंडों से मार करके तरीके से हट्या की गई वहाँ लोगों की वो भी एक चेकने वादी बात है और सबसे आशर जबे बात है कि किसी आपके राश्टेता ने ना आप लोगों ने वहाँ जो मारे गए डंडों से फीटे गए उनके निये कोई संबेजना किसी ने ब्यक्त नहीं की तिर्फ और सिर्फ ये कहा गया किसानों के लोग मर गए वहाँ भाजपा के करेकसा भी मर दे एक अपकार भाई की मरा हमारा उपर किसी ने संबेजना नहीं ब्यक्त की और आज के दिन आप सब को कारवा लुटने की बात कुछ रहे हैं कि कोई भी वीडियो सामने नहीं आया कुछ भी ऐसा सामने नहीं आया जिससे आरोप से दो सके लेकिन अगर मान लीजे हो सकता है द जहां से आपने सुनाने पारु जी मैंने का आरोप और मुकदमा लिखा जा चुका है उस आज़मी के उपर मुझे सत्वापस लेने की जुरूत नहीं है तरकार ने अपना काम इमांदारी से किया है तिर्फ आरोप और मुकदमा लिखा है ठीक है अश्वानी जी देखिए मुकदमा तो अब लिखवाना पड़ता है क्योंकि मामला इतना गर्मा जो गया था अगर गोरकपुर की बात करें तब भी यही हो आता देखिए मुकदमा लिखवाने से या फिर मुआफ़ा दिलाने से कुछ नहीं हो पाता जो इंसान चला गये इस दुनिया से वो तो वापस नहीं आ सकता तो हिंदुस्तान में पारुल जी नियाए पालिका है, सम्मिधान है, सर्या कानून नहीं है कि किसी को तुरन गला जबा कर दिया जाएगा यहां सारे काम नियाए संगत तरीके से होते हैं, पहले मुकर्णमा लिखा जाएगा, फिर उनकी गिरतारी होगी फिर जल्साब जो हैसला देना होगा वो देंगे, लेकिन उसके पहले अभी बिवेचना होगी, यहां क्या केस पेचिदा है, अभी उस पर जाच होगी और एजेंसिया नियुक्स की जाच होगी है चलिए ठीक है अश्वनी जी, अबास जी बहुत देर से कुछ कहना चाह रहे हैं, बोली अबास जी मेरे प्रिय भाई भारती जमता पार्टी के साथी ने कहा, के डंडो से मारा, डंडो से मारा कि जब किसान के बेटों पे गाली तेनी एजे मिश्रा के बेटे के कहने पर उस ड्रायरवर ने चलाके रोन डाला, तो मेरे भाई रोनदनवालों की आर्ती कौन उतारता है झिनके बेटे महने हो जिनके भाई महने हो जिनके रिस्षेदार महने हो वो आर्टिय उतारते हैं उन्हें पूछा था उन्हेंने कौए जूल निकरा आक्रोष में हुआ लेकिन उनका ही राधा किसी को मारने का नहीदा किसी को निकर cowboy दा लेकिन अजय मिश्रा केंद्र डाचे मंत्री के बेटे का जो ऐसा हाथ का इशारा तेनी मिश्रा का वीडियो जारी हो रहा है किसानों को ठेंगा दिखा कर गए और बेटे में करीब मजदूर किसानों पर गाड़ियों से रोण डाला क्यूंकि परदेश के मुख्यमंत्री बाबा जी कहता है ओक दो कानपुर में पुलिस ठोक देती है लखीमपुर घिरी में मंत्रियों के बेटर ठोक देते है लेकिन जिस दिन परदेश की जंता परदेश का किसान परदेश का पिछला ठोकेगा तो इस धर्ती पर कहिए आपको रहनी की जगा नहीं मिलनेगी ध्यान अगना अंकार ठीक नहीं होता रामण का हंकार नहीं बचा कंच का हंकार नहीं बचा हिटला का हंकार नहीं बचा आज अखिलेश ज्यादो जी और पच्छे मेता लखीब पुर जा रहे हैं तो उन्हें जाने से डंडे मारकर जबर दफ्ति करके गरफ्तारी करके लोगतम्तिर की हत्या करके उन्हें जबर दफ्ति करके जोर है केला जबर में कितना जुल में कितना देख लिया और देखेंगे आंदोरंग चलेगा रुकेगा नहीं ये मौजा मिला है तिर्शी बिल वा अबास जी आप कह रहे हैं जब तक कानून वापस नहीं लिए जाएंगे किसानों का अंदोलण चलता रहेगा आप पूरा समर्तन दे रहे हैं या नी कि किसानों को वेल्कुल हम साथ हैं नी किसानों के पेटेश हैं इस देश में बड़ा अजीब 25 तन 25,000 करोड की ही रुक्तली गई आडानि के पास से उसके प्रोड से नहीं दो कुडिये लगा कर दिखाएंगे, रोज दिखाएंगे, अधानी की 25,000 करोण की हिरोई पर कोई चर्चों नहीं, इसलिए कर जान कुछ कर किसान अंदोलन को जबाकर, तमाम गोदी मिडिया चैनल पर किसी फिल्मिस्टार को दिखा जा रहा कि हिरोई ना गए, हिरोई ना गए, अब को निकले हैं लेकिन यह ऐसा नहीं होगा, किसान अंदोलन जबर्दस्थ है, यह अंदोलन मोती और योगी की सरकार के हटाय जाने तक बंद नहीं होगा, हम हख लेना जानते हैं, हम नियाए पाना जानते हैं, समाजवादी और जो विखाषिदर है, बैठेंगे नहीं, मारेंगे नहीं, लेकिन मानेगे ही नहीं, किस-किस को मारोगे, विया पाय योग को मार डाला, क्या कसूरता गोरख्पुर में उसका, उसने कहा साब में, निकाल तुमें कानकुरवाला नहीं हूं, मैं तो परदीर गुटता कानकुरवाला हूं, इसी बात पुलिची योग को ठोट रहाला, च्वाज चाहता है तो चंग जाता है ठीक है अब बाज जी मैं लौटूंगी आपके पास विनोच जी आपके पास आना चाहती हूं मैं देखें कल जो वहां पर किसान विरोध दर्ज कराना चाहरे थे उसके बाद ये पूरा का पूरा जो वाक्य है वो घटा उसके बाद ये इस तरह की चीज़े आई और आठ नौ लोगों की जान चली के लेकिन देखिया आज सुप्रीम कोर्ट ने साथ दौर पर ये कह दिया है कि जब तीनों क्रिशी कानूनों पर अमल अभी नहीं किया जा रहा फिर विरोत क किसकी चल दी है और जब ये कानून लागू हो जाएंगे फिर विरोत करेंगा किसान आप ये गारंटी किसान को चो नहीं देते हैं मैस्पी की गारंटी किसान मांग रहा है लाबकारी मूल की तो पाती नहीं है कहीं भी आप नियूंतन समर्थन मून जो सरकार करती है उसकी किसान को नहीं दे सकते तो सरकार किसकी है सरकार कुछ है ही नहीं किसान विरोध कर रहा है किसान जब लेने को तैयार नहीं है आज तक कोई ऐसी चीज किसान विजली कम करने के लिए कह रहा है आप से विजली कम आप करते नहीं हो फसल का रेट बढ़ाने के लिए कहता है किस पुर्ष गुल्द देना चारे हैं? वह आप खिसान तो यह कह रहा है कि हमें वाजिब मूल, वाजिब फशलों का मूल दे दो, स्वामी नातना आयोकती सिवाइच से लागी कर दो आप चीतु प्लस के साथ से, चीतु प्लस उप्ति के साथ से, वह आप उनके तो काम नहीं कर किसी किसान संगतन से आपने तर्टा नहीं की, किसी किसान विशेजग से आपने बात नहीं की, केवल केवल बैठ करके कुछ कोर्परेट धरानों को आपने जो है, उनको लाब देने के लिए बिल पास कर दिये, किसान इतना बुद्धी ही नहीं है, किसान इतना अनपड नही किसान के बूते सरकार आईए इतलरताई मत करो किसान फिर बोट डालेगा वही आप जो विरोध करेगा आप जंडे से दभाओगे आप उटेब मारोगे मौत के गाट उतारोगे किसान विरोध कर रहा है भी उसका विरोध सुन दो उस मंत्री के बेटे को तुरंद गरफ़तार करना चीए सरकार को जांच होगी आम आदमी को हैफाई एर के तुरंद बाद पुलिस गरफ़तार करती है जांच में कई लोग निर्टोस भी जेल जाते होते हैं मनत्री काुशा है की इस सबस्क्राइब कर तुरह कुंस करने है दे किसान कर वितर थे दुर अपुर्ण गर इसमें किसान भी दोशी पाएगा है फिर आप क्या कहेंगे नहीं जो दोशी है उसके इकलाफ पारवे उन्ची है लेकिन मैडम आप एक बाह बताईए एक बाह बताईए आप मुझे आप आप मुझे मानने के लिए विनोच जी आप तो नहीं लग रहा है कि क्या ये आंदोला ने गल पूलीगा संक मारेगा और आप प्सी पूलीग के बींच में अगर आप किसी पूलीग के आद्म को मानने जाएंगा तो पूलीग क्या करती है उसका इलाज ये घटना पेली है कर पूलीग को ऑ्प मानने जाऊ겠다 करने के मन बना कर गया है वो तो जोची है ना उसकी कौन सी जाच होनी चीए ठीक है विनोच जी यानी की जो अंदोलन में चल रहा है एक चीज और बता दू मैं मैंडम आपको जाच जाच आप पुल्वावा हमले की बता जोना पुरे टेस को कि पुल्वामा हमला हुआ था उन तो आप ने एक पर दोटा यहरे रहा है कि बताईया है इंदोस्तान जी कौन से जाच क्वे कौन दोचर्ष में बिनोच यानि के आपको जो लग रहा है जो यह अंदोलन चल रहा है और जो कुछ हो रहा है चाहिए लकाम पूर हो चाहिए वह फो बहात बंके दौरान हुआ ह सब मतलब ठीक चल रहा है आपके अकॉर्डिंग क्या गलत हुआ है जो गलत होता है उसकी हम भूर निंदा करते हैं विनोट जी गलत क्या नहीं हो रहा एक बात बताईए लाथी डंडो के इस्तमाल किसान कर रहे हैं कभी जबरन बस रुक आते हैं खाली कराते हैं कभी इस तरह कभी जो आया लाथी डंडो से एक शक्स को पीटा जा रहा है कौन है वो किसान ही तो है किसान के बीच में को और भी हो सकता है कई बार जो है यह दीप शिद्धू वगरा कौन थे यह तो किसान नहीं थे जाल किले पर इनका नाम आया था जो जेल गई ते उसे भी किसान से ज सद्यां शरकार ने किए इनके विदाया गाजीकुर बोर्ड़र में पहुंच जाते हैं ऐग्टाइज जन्वरी में दंडे और गुंडो को ले करके तो इनके खिलाब कुछ नहीं होगा इनके लोग नहीं हो सकते गा किसान कभी भी कभी भी हिंसा का रास्ता कभी किसान ने नहीं अपनाया है और ना किसान हिंसा करता है हिंसा की जो होता है हम उसकी गौर्ण निंदा करते हैं पहले भी किये जी चलिए ठीक है विनोज जी अबास जी बहुत देर से कुछ कहना चाहरे हैं, बोली अबास जी. उन्होंने कहा था कि रोड डालूगा इशारा करेंगे, आंक लगाने के बास इंतिजार करेंगे. थोड़ा तिन से भी सोचो, सरकारे आनी जानी चीज है, बहुत दिन तक जुन नहीं चलता, बतलाव आएगा, क्रांकी होगी, सब कुछ होगा, ऐसे ये मामला रुकने वाला नहीं है, आप किसानों पे कोनी चला देते हैं, रात में उन्होंने राकेश्ट कैची को भी बतायते लेकिन क्या पांजी, आगवात रुक्त हो तकांजी क्या किसान इस तरह की हरकत कर सकते हैं, ठीक है आपकी बात की किसानों पर हाला न प्रा इह हमारे-स पर घरकका हमीज़ करते हैं, हमारे किसानों permet और ग्लान फ्रकार, इसह कर में कि सारा तेज देख रहा है आसमान वाला भी देख रहा है इतना जुल्म मक्रों किसानों पर जुल्म करने वाले तभाव और बर्बाद हो जाते हैं अंकार किसी का नहीं रुपता है समाध बादी पाश्यूर हमाने मिद्वक्षी का यहां दोलंचारी रखेंगे अपने चलिए ठीक अबाज जी अश्वेनी जी बोली हुए देखिए परवजी संबेद इसंबेद इंसिल विश्य में हमारे कांग्रेस के भाई और हमारे किसान नेता और अबास भाई ने बड़ा ही मार्मिक अपील की लेकिन उसका एक मजमून समझने की बात है कि तीनों लोगों का लबो लुबाब बात का मतलब 21 है कि अगर गाड़ी किसी ने चला दिया तो इनको अधिकार मिल गया कि दूसरा जिसने चलाया उसकी पीट कर हत्या कर दी जाए हमाट जी अभी आओंगी आपके आउंगी आपके आउंगी हमारी बात नहीं है यह हमारे उसका दूसरा अआ है अरे और वो शांत रही है ना बीच में बोलने की काज आए अरे तोड़ा तरीका सिखिये निवेत का सिखिये अब हमाजी आप बात कीजी हमाजी रूब आपकी बात को बहुत ध्यान से सुना आप जी बोली अब बोली आप बोली आप हमाजी आप निकाई है आपके बटा आपकी में ये हिंदुस्तान में ये सारे दल इवन हमारे किसान नेता हमेशा सब्धान की दुआई देते हैं ये सब्धान से चलता है बारतार ये लोग भारती जंता पार्टी को लोग संसर का हथ चारा कहते हैं लेकिन आज अभी जो ये सीनों भाईयों ने बोला उसका मतलब ये है कि ये सत्थ्या कानून लागू है कोन का बदला कोन जिसने हमको मारा उसको मारना चाहिए अभी इन्होंने का मैंने ने का हमारे किसान नेता ने दीप सिद्धू का नाम लेकर का मैं बताना चाहता हूँ 26 जनवरी को जो गरतंत्र की हथ्या होई वह पता चल गया तीसरा आता हूँ मैं अभी हमारे साथी में कहा कि वहाँ पर यह घट्टा हो गई नहीं होनी चाहिए अब बाद भाई हमारा आपका राजनैसिक गिरोज है लोग कंत्र है बार्ती जनता पार्टी ने समाजबादी पार्टी ने कांगरेस ने 56 साल कांगरेस ने राज किया देश में सब्ता परट हुआ फार्टी जनता पार्टी आई जब जनता यहां कि अगर हमको आशिरवाद नहीं देगी तो हम भी चले जाएंगे ये लेखिन एक लोकतांसरिक बिरोज का तरीका होता है ये भी रोज नहीं होता है कि बगर किसी चीज के आप और हम ये अगुठा दिखाने की बात कर रहे हैं या हत्या की बात कर रहे हैं मैं सबको कंडम करता हूँ मैं कहता हूँ कि जो नियाईक एजन्सिया जो जाच कर रही है वो जाच करेंगी वो रिकोर्ट आएगा और मानने मुखमंत्री जी का आप लोग उने बयान लगता नहीं सुना, उन्होंने कहा है, कोई भी होगा, दोसी होगा, पाया जाएगा, उसको पजा मिलेगा। पारुल जी ये सवाल आपका बड़ा ही कथिद है, क्योंकि हम 23-24 करोड की आबादी का राज हैं, और अचानक जो है, अगर कोई ये कहे दे कि नहीं ये घटना नहीं होगी और ऐसी होगी, तो उसका कोई भाविस के गर्त में क्या चिपा है, जान बूझ कर किसी को ये काम नहीं करने दिया जाएगा, इसी तरह से चलता रहे का नहीं गटती रहेंगी, अब गुआ की मुझे होती तो खुपा उन्हीं को कैसे पारूल जी, आपके सवाल का तो ये हुआ, लेकिन जान बूझ कर किसी को भी कोई गलत काम नहीं करने दिया जाएगा, देखिए, 24 गंटे के अंदर, 24 गंटी से, किसानों के साथ बैटकर, मृषक परिवारों के साथ बैटकर, प्रसासन ने मामले को निप्टा लिया, और ये जितने राजिनी सिक गितवा पहुच रहे से, सब एक्पोज हो गए, सब मरवा रहे से, चारो तरफ से, कि कम हम कोई जालू लगा रहा है, कोई जीप जलवा रहा है, दरोगा को कोई पिटवा रहा है, यहां लोग संत्र की हत्या नहीं होती है, और अब बाद भाई हमको कहेंगे, कि मार्शी जंता पार्टी, लोग संत्र की हत्या करती है, आज दरोगा को वर्दी फारी गई आपके तुपधर काने पार्टी सब्सक्राइब के किया कि कि अधेब के लाइवी różब्रइब में पूरा अंदोल ने पूरी देश मुट्र परदेश मुट्र दिल्ली की राज़ानी में, वो क्या लोक्तंत्रिक है, वो लोक्तंत्रिक है, और हम भी यही लोक्तंत्र के परदाशा पढ़ें हुए हैं, कि हगे पूरा अधिकार है लोक्तंत्र पे, तब विदान में किसानों को पूरा विश्वास है, उसलिए पुसान जज़ांत्री डंग से अपना विरोस्ता रहें, लेकिस क्या भार्की जन्ता पार्टी का विदायक अपने गुंडू को लेकर दिल्ली के सरगते नहीं पहुंच किसान से आपको इतना क्यों नाराज दे, इतनी नफरत क्यों, जब नफरत का घड़ा बढ़ा जाएगा तो वो पुझेगा, मैं गो जो भी घट्ना हुई, उसकी मैं कंजम करता हूँ, मैं उसके जोलों भी मारे गए हैं, पुर्दोस्त कोई भी नहीं है, किसान ने अगर पुर्दोस्त हो जाएगे, लेकिन सवाल ये है, कि उसके परक्तितिया आज उपन हुए, उसके पुझे सरकार और सरकार के में बैठे हुए, अधिकारी से लेके मंद्रियों की मानसिक्ता का नतीजा है, चलिए ठीक है, हमाज जी, अब तो मेरे सवाल का जवाब दे दीजे, जी, हमाज जी, प्रियंका गांधी का जो वीडियो सामने आया है, देखे, जाड़ू लगाती हुए नजर आ रही है, वो उस वीडियो में, मैसेज क्या देना चाहती है, और एक सवाब। जंता, उंबा के गाँ में बेगम लाइट, बेगम अंके के रहेंगे, हमाज जी, हमाज जी, हमाज जी, प्रियंका गांधी और आहुल गांधी को, प्रियंका गांधी को, तभी क्यों पीरित परिवार की याद आती है, जब वो घटना गटती है, उसके बाद तो फिर बूल जाते हैं, वो भी, हात्रस कांड की बात कर लीजे, तब तो पीरित परिवार से मिलने के लिए पहुँच गए थे, राहुल गांधी भी जा रहे थ पारूल जी, दोनों भाई बैन हटे हुए जा रहे हैं, जी, एक साल नहीं, जाए वो हातरस की घंटा हो, उंबा गाउं की चंडा हो, जाए उनको मेरे एक मज़द करने की बात हो, आज इक मज़द करने की बात हो, उनके बच्चों को पलाने के लिए, कॉंग्रेस पार्टी अबाज जी, आपके पास आना चाहूंगी, आप बहुत देश से कुछ कहना चाह रहे हैं, देखिए, तमाम बहसों का लब बल्वाब यह है, कि इसमें अजे मिश्रा और स्टेणी जो केंदी राज्य मंत्री है, उन्होंने भील को उक्साया, वो पहला पर्थम द्रश्क्या कुछ भी अबाज भाई, कुछ भी, भाई, इस तरह का इशारा करके भील की तरफ, ये वीडियो वायरल है, मैंने नहीं करा, और कहों के तो भाई, मैं आपको बेज़ कुआ, पहले उन्हें उसाया, विरोध पर्दर्शन बढ़ा, और फिर विरोध पर्दर्शन करने वालो पर विधायक के बेटे ने टेज गती से उनको रोन डाला, अभी आपने कहा, अबाज भाई, अबाज भाई, गिर्पिया, आभी लाइन मैं बोलता हूँ, अभी आपने इसके पहले, आप पुरा सुन लिजिएगा, पारुल जी लिंक भेज देंगी, अभी आपने थोड़ी तो मेरे कहने से करेगा ना, पहले आपने कहा कि होई, ड्राइवर की हैस्वत नहीं है, मैं ही मालने जाओंगा दोसिस में, जब मैं गालें बैटा हूँ, जो से ड्राइवर भी चरी क्या होकत, ड्राइवर पकार रोन दे, तो क्या आपको लगता है, अभी आप लोगों ने जो कहा कि वो मारे गए लोग तो बचे जाते, आशीज मिश्रा अगर होते है उसमें तो, नहीं, आशीज मिश्रा थे उसमें, होते है क्या मतलब, तो कैसे बच गए, वहाँ पर पुलिस प्रसासर भी नहीं था, वहाँ पर आपके लोग अलाजी ने लेकर थे, कैसे बच करें, और जो इसतारी घटना करें, और लोगों पर डालिया चलाए, जब कोई ग्रोग, देखें, जब कोई कैबिनिट फैसल लेती है, कोई दिस्दिन होता है, तो उसमें साविल पूरी कैबिनिट का दिस्दिन मनेज़ता है, इसलिए ग्रोग, या किसी के समर्थाक, या कि इस बात से मैं इतिफाग रखता हूँ आपके लेकिन आपने कहा कौन था कौन नहीं लेकिन जो आपके साक्षी आरेर जो बताया जा रहा है उसमें अजय मिश्राव स्टेनिक आपने दोनों बाते कहीं भाई को अंजाम दिया है कि आपके लोग आपने दोनों बखते के लिए इसमें ना चाहिए किसान किसानों को रोंदा गया भाई मुझे बहां बताओ परिवार का कोई रों परिवार का को एक दम गलत हुआ दुखत है मैं कहा रहा हूं गलत हुआ पर आप बोलिएगा आपके मैं हमारे घर के लोग होते तो रोंदने वालों के पूरे देश में कैसा वहवार होता है आप सूपैस्वार के लोग है फो फ्रें लोग मुपके में पकले जाते हैं उनसे कैसा वहवार कि जाता है। उनकी कोई जाच नहीं कहती, मारने वालों को आत्म अगर वो उन्हें ना रोगते, वो फिर उन्हें मारते, जो कारवाई हुई है, वो इसान वो ने आत्म रक्षा में कारवई है. और आज तुम रख्षागित कारवाई को एक घटना आपको बताओं अबाज भाई एक घटना याद कीजिए आपको याद होगा पता नहीं हमको लगरा बिनुल जी को भी याद होगा गोपाल गंज बिहार में गटना होई थी कलक्टर को भीण ने मार दिया था और उसमें आज भी तीन आजबी को आजीवन करावासुई है और वो लोग जेल में हैं यह होता है आप कैसे करे करेवाई नहीं होती है नियाय पालिका बहुत मजबूत है अपने देश की देखे नियाय पालिका अपना काम करेगी लेकिन यह सब जगा होता है जब कोई हत्यारा एक मार दे और दुबारा मार हत्यारे को यह हत्यारे के प्रियास करने वाले को रुपना कही अपराद नहीं है यहां किसी ने हक नहीं दिया गया है बिलोजी इंदुस्तान के समयदान में कि तुरंत जो है उसको कोई रियक्शन करें इसको पकड़िये पुलिस के हवाले करिये यह कहा गया है यह नहीं दिया गया है करिए चीज और बता दू मैं अश्मनी जी अबास जी कल एक आदमी को हमारे कारे करताओं ने पकड़ के पुलिस को सौफ दिया उसकी बोड़ी मिली है सुबहे इसकी भी जाश करा लो कल एक आदमी को जो उस गाड़ी में सवार था उसको पकड़ के फीर ने पुलिस को सौफ उसकी सुबह बोड़ी मिली है बराबर केस में से कहीं से तो जाच का भी से है अब यह आपको उसाना चाहिए करें अब लिए इसके साख्ष के साथ आप लोग परसाथन पर मिलिये जो भी दोसी हो ना उसके खिलाफ करेवाई होगी विल्कुल मिलेंगे हमारे किसार में दाओन हमें उसकी साजा निंदा करने चाहिए और दोस्यों के खिलाफ क्लाफ क्या होना चाहिए करवाई होनी चाहिए अरे आज की घटना देखिए ना आज की घटना आपके अजग जी ख़ले थे अरे बाई आज की बात तो मान लीजिए आज आज आपके अजग जी खले थे और पुलिस की खुद कार्य को इंजान देती है आपके अजग के सामने दरोगा की वर्दी फाल कर मारा गया आपके अजग जी दोसित मानते हैं इसको मेरे नाम पर ट्वीटर हैंडल देख लीजेगा मैंने ट्वीट भी किया है देखिए फोटो समेच आंदोलोनों को बदनाम करने के लिए जो करवारी हो भाटी चंगता पार्टी और उसकर साथी संगटन है अरे बाई आपके रास्ती अद्यक जो है तरोगा को फित्वार आए ख़ले होके नहीं पित्वार्टी पार्टी कहां से आगई इसमें पिल्क दोस्तों विधाव के संतोजी के पास थे आपको भी पता है मुझे भी पता है चलिए ठीक है अब बास जी विनोच जी आपके पास आना चाहूंगी मैं देखे आपके किसांट जो है वो लगता दस महीने से प्रदर्शन कर रहे हैं लखीम पूर खिरी में भी कल जो हुआ सरकार के लगाई में निर्देश्श लोगों की जान जा रही है है किसान की मांग है और किसान की मांग है और किसान की जो है सही मांग है गलत कुछ मांग नहीं है आप इन व्यापारियों का इनका मोह छोड़ करके और देश की जो 70% 80% जनता है उनके पक्समा आईए वो यह आपको बोर्ट करता है उसीन आपको जिपाया है विनो जी एक सवाल है मेरा जी आपके इसमें जो अध्यक्ष है नरेश्टिक है जी उनका वीडियो वाइरल हो रहा है स्टिंग आपरेशन का वो एमस्पी से कम पर ग दिखिए गा इस पर क्या कहना है आपका सबनागर और फीर जाएं आपको कोई दलावी नहीं करें आग भी विरोजी आपकी बात सुन ली समय नहीं है में पस यहीं पर आप सभी को रोखना चाहूंगे और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इस चल्चक का हिस्सा बनने के लिए और हमाईसा जुड़ने के लिए तो ऐसे में अब लखीम पूर्ख अखेरी में जो कुछ हुआ उसका जिम्मिदार आखिर कौन है और आगे आने वाले समय में पता चलेगा जब जाच होगी जब आगे मामले में जाच की जाएगी तब आखिर जिम्मिदार पौन था इस पूरी घटना का उसका नाम भी सामने आ जाएगा फिलाज के इतना ही आप देखते रहेंगे News World in TR.